दोस्तो आज की ये छोटी सी कहानी बाप बेटी की हरदे इस पर सी कहानी है जो आपके दिल को छू जाएगी और उसका अंत आपको हमेशा याद रहेगा ये कहानी एक बाप और उसकी पांस साल की बेटी की है एक बार बाप ने अपनी इस मासुम बच्ची को सक्त पनिस्मेंट दी क्योंकि उसने एक कीमती रेपिंग पेपर खराब कर दिया था बाप अपनी बेटी से नफरत करता था एशा नहीं था मगर आर्थिक हालात काफी तंग थे इसलिए बच्ची ने किये छोटे से नुकसान से बाप ज़्यादा गुस्सा हो गया बेटी ने एक बोक्स को रेपिंग पेपर से सजा कर क्रिस्मिस टी के पास रखा था बच्ची बेचारी दुखी होकर सो गई अगले दिन सवेरे बच्ची सब भूल गई और उठकर सबसे पहले वो बोक्स लेकर अपने पापा के पास गई वो बोक्स पापा को देते वे बोली पापा ये गिप्ट में आपके लिए लाए हूँ बेटी का अपने परती प्यार देखकर बाप को खुद के दुआरा की गई जात्ती का अपसोस हुआ लेकिन बोक्स को खोलते ही बाप का पारा फिर से चड़ गया क्योंकि बोक्स में कुछ भी नहीं था बाप ने बेटी की तरफ गुस्से से देखा और चिला कर बोला ये क्या है तुम मेरे साथ मजा कर रही हूँ या तुम्हें पता नहीं है कि तुम जब किसी को गिप्ट का बोक्स देते हो तो उसमें कुछ रखा भी जाता है बच्ची की आखें आशों से बर गई उसने अपने पापा की आखों में देखा और डरते हुए बोली पापा ये खाली नहीं है मैंने इसमें डेहर सारी किसिस पप्पियां भरी है सिर्फ आफ के लिए फिर से एक बार बेटी की मासोमियत और प्यार नहीं बाप के गुस्षे को पूरी तरह कुचल दिया बाप ने अपनी बेटी को गले से लगा लिया और फूट फूट कर रो पड़ा और बेटी से माफी मांगने लगा बेटी ने बाप के आशु पोछी और बोली पापा मैं जानती हूँ कि आप परेशान है इसलिए मैंने आपको इस बोक्स में खूब सारे पप्यां दी है जो आपको हिम्मत देगी कहते हैं कि इस बाप ने अपनी पूरी जिन्दिगी उस गिप्ट बोक्स को अपने सिरहाने रखा जब जब वो जीवन में निरास होता या हिम्मत हार जाता तब उस बोक्स को खोल कर एक कालपनिक किस जो उसकी बेटी मासुम बेटी चोटी बेटी मासुम बेटी के दुआरा दी गई थी को लेता और उससे नई हिम्मत नई आसा मिलती हाँ ये सच है कि जिन्दगी सब के लिए इतनी आसा नहीं होती जीवन में परेशानिया निरासाएं असफलताएं नकारातमाकताएं आती जाती रहती हैं लेकिन भगवान ने हमें एक अनकंडिशनल गिप्ट बोक्स दिया है दोस्तों बहाई बहन माता पिता या साथी के रूप में दिया है जो हमें उस समय समय पर हिम्मत और आकरातमाकता भरे विचार देते हैं और ये एसास भी कराते हैं कि जीवन में उनसे ज़्यादा कीमती और जरूरी और कुछ भी नहीं है दोस्तों बेटी का अपने पापा के प्रति प्यार देखकर आपका भी दिल भर आयाना